नमस्ते everyone and welcome back to the new video. मैं हूं आपका दोस्त निखिल और आ गया हूं लेके आपके लिए एक और नई video about the electric cars and my favourite electric car brand BYD, and this is my favourite electric car BYD Atto 3। तो अगर आप इस Video को आपने इसीलिए क्लिक किया है क्योंकि मेरे थंबनेल में मैंने आपको लिखा था कि अब BYD Atto 3 आज आ रही है सिर्फ और सिर्फ चौबीस लाख नाइन्टी नाइन थाउजेंड और समथिंग में, तो आप बिल्कुल सही हो। कौन सा मॉडल है, कहाँ से आप ले सकते हो उसको, क्या उसमें फीचर्स हैं, क्या स्पेसिफिकेशंस है, क्यों आप ये कंसिडर कर सकते हो, सब कुछ इसी Video में कवर करेंगे आपके लिए। सो Video के एंड तक बने रहना और अगर पसंद आई तो उसे एक लाइक जरूर से कर देना। चैनल में नए हो तो don't forget to subscribe and hit the notification bell. Let's get going. So guys, हमारे सामने जो मॉडल है ये है BYD Atto 3 का सुपीरियर, बट इसका जो डायनामिक मॉडल है वो आ जाती है twenty four lakhs ninety nine thousand rupees only. क्या उसमें सिर्फ नहीं आता है वो हम बताएंगे, बट बाकी सब कुछ इस गाड़ी में आपको मिल जाता है। अप्रॉक्सीमेटली कुछ पड़ेगी आपकी 26 lakhs ऑन रोड। आपके स्क्रीन के सामने मैं ब्रेकअप दे दे रहा हूँ। इस रेंज में BYD Atto 3 के कंपैरिजन आपके सामने आ जाती है अपनी MG ZS EV का टॉप मॉडल, और नई वाली जो टाटा कर्व आ रही है शायद वो भी उसी प्राइस रेंज पे टॉप मॉडल आ सकती है। I am not too sure, but without wasting much time चलिए गाड़ी में आगे बढ़ते हैं। ये फिलहाल है इसका सुपीरियर टॉप मॉडल और ये है इसका जो नया वाला एडिशन जो है dark cosmic Cosmo Black Edition वो है। तो अब इसमें पूरा का पूरा हमें डार्क इंटीरियर्स और डार्क थीम में ये गाड़ी आ जाती है, अलग ही स्टैंड आउट रोड में आएगी। इसका मैंने एक डिटेल्ड वॉक अराउंड और रिव्यू किया था एक साल पहले अब मेरे Video पे, जिस पे आप सबका बहुत सारा प्यार और सपोर्ट मिला। So thank you so much for that. तो इसका एक Quick Walkaround अब हम कर देते हैं और आपको बता देते हैं कि किस तरह से ये ब्लैक एडिशन जो Cosmos Black Edition आपको क्या क्या ऑफर होती है और डायनेमिक में आपको क्या मिलता है नहीं। चलिए सबसे पहले before I start the walk around मैं बता देता हूं कि सुपीरियर और डायनेमिक में आपको क्या नहीं मिलता है। You get everything in dynamic except number one ADAS. So ADAS related आपको कोई फीचर्स जो हैं वो नहीं मिलने वाले हैं। Number two, you get a 17 inch alloys and not 18 जो आपके टॉप मॉडल में आता है, which again is okay. Number three, यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक टेल गेट जो मिलती है, हमें इलेक्ट्रिक टेल गेट नहीं मिलेगी, बट आपको manually electric, manually tail gate खोलने का ऑप्शन मिलेगा, which again is okay. And last but not the least, which is the battery. So Superior में जो हमें 60 किलोवाट की बैटरी मिलती है, यहाँ पे कुछ 49 पॉइंट समथिंग मिलेगी, which will offer you a claim range of 468। Now I am telling you guys, BYD with blade battery technology offers the best range. और इनके रेंज में अच्छी बात क्या है, ये जो क्लेम करते हैं ये एसी के साथ ही सोच के क्लेम करते हैं। तो ऐसा कि नहीं कि अगर आप एसी चलाओगे तो अलग रेंज, एसी बंद करोगे तो अलग रेंज। एसी के संग ही ये 468 किलोमीटर्स की रेंज प्रूव करते हैं।
Realistically 400 kilometers is an easy on the dynamic and 450 is easy on your uh, the superior as well. So these are the very few basic difference जहाँ पर आपको ऐसा लगेगा कि आप बिल्कुल सुपीरियर ही चला रहे हो। हाँ, ADAS is one thing which uh, they give ADAS level 2, वो नहीं मिलेगा, but I don't think electric tailgate and your 17 inch alloy is a big deal. And the battery pack itself, 50 kilowatts approximately battery, uh, battery pack, which offers you the best range and the best battery technology. You should go for it. चलो Video में आगे बढ़ने के पहले गाइज आपको बता दूं कि हमारी PAN India कम्युनिटी जो है ईवी, uh, EV की जो WhatsApp पे मैंने बनाई है वो फुल फ्लेजेड चालू है। आप अगर EV car use करते हो और आप उस कम्युनिटी का हिस्सा बनना चाहते हो, you are welcome and I humbly invite you to be a part of it. All you need to do is two things. One, like this video. Two, subscribe to this channel. And two more things, <laughs> which is one, do message me on my number at the bottom of the screen. उसमें मेरे को मैसेज कर दो, मैं आपको ऐड कर दूंगा। और मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके एक लिंक है फॉर्म का, छोटा सा लिंक है। It just takes 1 minute to fill that form. Basically कौन सी गाड़ी चलाते हो, कौन से शहर से हो, वही बताना आपको वो फॉर्म, क्योंकि आप मुझे पिंग भी करोगे तो मैं आपको वही फॉर्म भरने बोलूंगा। तो वो फॉर्म भर के मुझे खाली एक स्क्रीनशॉट अगर आप दे दोगे, आप बोल भी दोगे ना कि मैंने फॉर्म भर दिया, तो काम बन जाएगा। So please join the family. हम कोई टेक्नीशियन वहाँ पे नहीं है गाइस, हम खाली एक दूसरे से बात करते, एक दूसरे की मदद करते हैं। We get the job done. Alright, अब कर लेते हैं Quick Walkaround इसी कार का। एलईडी हेडलाइट्स हमें मिल जाती हैं। यहाँ पर कुछ बड़ी सी BYD की बैजिंग सुंदर सी यहाँ पर जो है, यहाँ पे हमें ये नोज जो है वो गाड़ी की जो है वो मिल जाती है, which is great. Again detail में Video आपको ऑलरेडी मिल जाएगी मेरे, अ, चैनल पे, आप जाके देख सकते हो। यहाँ पर एरो ट्विन वाइपर्स जो है वो देखने को मिल जाते हैं। एनएफसी कार्ड का जो टेक्नोलॉजी है वो हमें इस कार में मिलता है, जिसकी हम बात करेंगे। बट टर्न इंडिकेटर्स आपको, अ, टर्न इंडिकेटर, टर्न इंडिकेटर्स आपके ORVM में इंटीग्रेटेड हैं। बड़ी सी जो इसमें एक पैनोरामिक सनरूफ है हमें वो देखने को मिल जाती है। बात करें इसके build quality guys, one of the best build quality जो, अ, BYD offer करता है वो, क्योंकि आप जब डोर्स की बात करेंगे तो यार ये काफ़ी भारी इनका जो डोर होता है वो होता है। But just look at this car, look at the side profile of this car, dimension screen के सामने मैं दे दे रहा हूँ। एलॉय व्हील्स जो हैं आपको मिल जाते हैं, बट खाली यही है कि अब ये जो है ये प्रॉपर एलॉय व्हील्स है, अनलाइक your BYD seal जिसमें अब वो प्लास्टिक वाला जो होता है ना वो व्हील कवर टाइप का मिलता है on your wheels, but this one gets your alloy wheels with disc brake on all four wheels. Again that is great, one of the best ground clearance which again is great. Uh, BYD design की यहाँ पर हमें बैजिंग जो है वो देखने को मिल जाती है। It is full of tech guys. यहाँ पर भी कुछ टेक्सचर सा जो है हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, छोटा सा क्वार्टर पैनल जो है वो देखने को मिल जाता है। एक, एक spoiler, high mounted stop lamp, rear defogger, washer fluid, wipers, everything you get. BYD की क्रोम में बैजिंग, ब्यूटीफुल सी एलईडी जो टेल लैम्प्स जो है, टेल लाइट्स, स्टॉप लाइट्स, सब कुछ आपके एलईडी में ही देखने को मिलता है।
बैक कैमरा का सेटअप जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, but again as I said it doesn't really come with an electric tailgate, but this one your superior does, and with just one touch this will come up in no time at all. And it is not only one touch down but it's also intuitive, so that's kind of good. So अगर आप यहाँ पे हाथ रखोगे, so अगर आप देखोगे, ये देखो, it goes back up because it sensed that my hand was there and it closed. Once again, just to show you, देखिए मेरा हाथ आया and it went back up. All right, so यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर कोई हमें स्पेयर व्हील नहीं मिलती है, बट पंचर रिपेयर किट जो है वो देखने को मिल जाती है। बड़ी सी boot space with partial tray हमें देखने को मिलती है। चलिए इस बार इसको बंद कर ही देते हैं, चलते हैं इसके रेयर प्रोफाइल पे और देखते हैं कि हमें क्या कंफर्ट जो है वो ऑफर करती है। And before that you get premiumness all around, even in the dynamic. आपको सब कुछ जैसा कि जैसा इसके सुपीरियर में है वैसा ही मिलेगा, except those few things which I told you at the beginning of the video. No ADAS, only 17 inch, no electrically tailgate opening, and your battery pack is approximately 50 kilowatt with 468 claimed range. But everything else is soft touch, guys. Just look at this premium. This is your suede, which is great, great grab handle. यहाँ पे कुछ गिटार के जो इनका जो स्टाइल है वो हमें देखने को मिल जाता है। सॉफ्ट टच एवरीवेयर। बात करें इसके इंटीरियर्स की तो अब ये कॉस्मिक ब्लैक थीम में guys, it looks just phenomenal. What a door thud. Look at this handbrake. I mean, look at the uh, door handles. And look at the, wow, the ambient lighting in this dark theme is just looking fantastic. Now this seat पूरी की पूरी पीछे की गई है, जो सामने में खली भाई साहब तो बैठने वाले हैं नहीं, बट उसके बावजूद भी मेरा जो नी रूम है वो डिसेंट है बिकॉज स्कूप्ड आउट सीट है, तो मुझे बिल्कुल भी अनकंफर्टेबल नहीं लग रहा है। फीट भी अच्छे से टक इन हो गई हैं, थाई सपोर्ट भी ब्रिलियंट है। Seat cushioning is great, perforated, which is fantastic. Center arm rest with twin cup holders, which again is great. तीनों की तीनों एडजस्टेबल हेड रेस्ट। 60-40 स्प्लिट आपको इस कार में मिल जाती है। 60-40 स्प्लिट आपको इस कार में मिल जाती है। तीनों की तीनों सीट बेल्ट। सेफ्टी रेटिंग में ग्लोबल एनकैप में या यूरो एनकैप में 5 स्टार स्कोर करती है। स्क्रीन के सामने मैं आपको शेयर कर दे रहा हूँ। कुछ इस तरह से सामने का इसका जो ड्राइवर सीट और पैसेंजर सीट है वो आता है। यहाँ पर कुछ इस तरह के डिजाइन पैटर्न्स हैं। Great, it is fixed, not adjustable, but it is supremely comfortable. ये देखो कुछ डम्बल टाइप के थीम में इन्होंने अपने जो एसी वेंट्स जो है वो दिए हैं। यहाँ पर BYD डिजाइन की बैजिंग जो है वो आ जाती है। कुछ और charging options and some more spacing over there. I don't think एक लीटर की बोतल यहाँ पे आएगी, बट इजीली 500 ml बोतल आ सकती है। चारों के चारों ड्राइवर्स के लिए वन टच, चारों के चारों ड्राइवर्स कह रहा हूँ, चारों के चारों पैसेंजर्स के लिए one touch up and down function जो है वो मिल जाता है। यहाँ कुछ illumination, grab handle with hook also on that side, that is great. Amazing headroom which again is fantastic.
As I said, detail में जो इसकी वॉक अराउंड जो रिव्यू है गाइस वो मैंने की थी। इस, इस रिव्यू को आप यही सोच के देखो कि आप डायनामिक का रिव्यू देख रहे हो, because I am not gonna talk about ADAS and I am not gonna talk about anything else, which means this is your dynamic. Everything else is just the same. Amazing driver side door, soft touch everywhere, premiumness everywhere, some more spacing, electrically adjustable driver seat. Again, that is fantastic. Whoa, what comfort, man, what comfort. Again, door third, simply, simply brilliant. कुछ अप्रॉक्सीमेटली 15 इंच की इसकी जो ये ब्यूटीफुल सी जो, अ, टच स्क्रीन है, वन ऑफ द बेस्ट। इसके लिए सेपरेट वीडियो आपके लिए मैं बहुत जल्द लेके आने वाला हूँ, so stay tuned for that. Do subscribe and let me know, uh, what you think. And again यहाँ पर ये छोटी सी एमआईडी, चलो अब इसे पुश स्टार्ट स्टॉप बटन एक बार प्रेस करते हैं और हमें यहाँ पर ये आ गया, एक बार और करेंगे तो यार मेरी चाबी, before you move on guys, तो चाबी हमें कुछ इस तरह की मिलती है जिसमें लॉक अनलॉक और दो बार प्रेस करने से आपका टेल गेट रिलीज हो जाएगा एंड ऑटो ऑन का यहाँ पे स्विच मिलता है, तो इसे हम यहाँ पे रख दिए। इसके साथ हमें एनएफसी कार्ड भी मिलता है जो यहाँ पे है नहीं, बट एनएफसी कार्ड से भी आप चला सकते हो, आपको फिजिकल की होने की कोई ज़रूरत है नहीं। हाँ तो चलो भैया, सबसे पहले काम करेंगे, इन सब की बात तो हम ज़रूर से करेंगे, बट उसके पहले हम ज़रा इसका ये ब्यूटीफुल जो पैनोरामिक सनरूफ है उसको खोल देते हैं। So I believe it is this, touch में ही आता है गाइस, हल्के से टच करो तो ये पूरा का पूरा जो है ये आपका, ये देखो ब्यूटीफुल सा है नहीं। और सिर्फ इसको अगर बंद करना चाहे तो आप यहाँ पे टच एक, these are not, the tactility is very very good, so this is amazing. यहाँ पर आपके कुछ इल्यूमिनेशन आ जाते हैं, you know, with some lighting, both for driver and co-driver. Again, that is great. Some vanity mirrors. यहाँ पे अपनी ऑटोमेटिक, आ, I R V Ms आ जाती हैं जो ऑटो डिमिंग होती हैं, विच इज़ ग्रेट। ये सब आपको डायनामिक में वैसा का वैसा ही मिलेगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं होने वाली है। स्टीयरिंग भी आपको ऐसा ही मिलेगा, जहाँ पर आपके जो, अ, इंफोटेनमेंट के सिस्टम है वो राइट में आ जाएंगे, एडास का कुछ भी नहीं आने वाला है आपके लेफ्ट में। यहाँ पे आपके वाइपर्स के फंक्शन और यहाँ पर आपके हेडलाइट्स के फंक्शन जो है वो आ जाएंगे। Ambient lighting, multiple ambient lighting and everything will be there in this car. I am just, you know, itching to do this, so I'm gonna do this now. There you go. Okay, this is, I believe this is 12 inch and not your, uh, this I believe is 12 or 15. मैं स्क्रीन में दे दूंगा, मैं हमेशा कंफ्यूज जाता हूँ बिकॉज सील में इतनी बड़ी थी वो 15.8 थी। I don't think it is 15.8, but you'll get the same in your, uh, all your BYD Atto 3, it would be the same. Again, these looks amazing guys, just, just look at this.
अमेजिंग टेक्टालिटी एंड ये डंबल्स जैसे इन्होंने कुछ यहाँ पे प्लेस किए हैं। यहाँ पर आपका हैजर्ड का लाइट मिल जाता है, वॉल्यूम रॉकर ये हमें देखने को मिल जाता है, start stop button, electric parking, यहाँ पर ऑटो होल्ड या ऑटोमेटिक ब्रेक्स, यहाँ पर और बहुत कुछ है। मोड्स चेंज आपके यहाँ पर होते हैं, यहाँ पर आपको स्पोर्ट्स, इको, नॉर्मल, ये सारे के सारे मोड्स जो हैं वो देखने को मिल जाते हैं। एसी ऑटो ऑन ऑफ सिर्फ यहाँ से हो सकता है, बाकी पूरा का पूरा एसी का जो कंट्रोल है वो आपको यहीं से होगा। So once again if you press the home button, just click on this, आपके एसी का जो कंट्रोल है, dual zone climate control AC है, so that is again fantastic. यार ये जस्ट लुक एट दिस, ये मसल्स टाइप के कुछ हैं ये, बट ये पूरा का पूरा स्वेट पे है। This is all premium soft touch. छोटी सी एमआईडी बहुत डिबेटेबल है, लोग बोलते हैं छोटी सी एमआईडी में हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो let me tell you guys, ये छोटी सी एमआईडी आपको बहुत इन्फॉर्मेशन देती है, मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन आपको इस स्क्रीन पे आ जाती है। सो अगर फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पर, चलो इसे हम सीधा कर देते हैं फिर से या टेढ़ा कर देते हैं, वट एवर इट इज, तो let's just see for example हमने यहाँ पर um, ये देखो क्या क्या है, TPMS है, ट्रिप्स हैं, एक्सेलरेशन टाइम है, driving time and everything. Modes जो हैं वो यहाँ से आप इंफोटेनमेंट के मोड्स जो हैं वो चेंज कर सकते हैं। There are many things guys and beautiful सी यहाँ पे BYD की जो बैजिंग है वो दी गई है। कुछ इस तरह से इसका इंटीरियर्स दिख रहा है गाइस, कॉस्मिक ब्लैक थीम में मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। एज आई सेड, इसका मैंने कंप्लीट रिव्यू बनाया है, so I am not gonna spend too much time on it. Specification screen के सामने दे दे रहा हूँ, बट डिटेल में अगर रिव्यू चाहिए गाइस तो आप वाला वीडियो जाके देख सकते हो, आई लिंक पे आपको मिल जाएगा। बट कॉस्मिक ब्लैक अगर बोलो तो बिल्कुल भी क्लॉस्ट्रोफोबिक नहीं फील कराता है guys, extreme extreme premium feel देता है ये। चलो इसको और थोड़ा पीछे कर देते हैं। एक्सट्रीमली प्रीमियम फील फॉर 20। मुझे अगर कोई पूछे भैया 25 लाख देकर तुमको एडैस नहीं मिलेगा, तुमको एडैस बेसिकली अगर कोई मेरे को बोलेगा ना the only compromise that you are doing in the top model versus the 26 lakh वाली गाड़ी is the ADAS. Electric tailgate नहीं है, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं है। 17 इंच के अलॉयज वेरी गुड, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बैटरी पैक मैं बोल रहा हूँ 50 वॉट की बैटरी पैक में ये कार आपको बेटर परफॉर्म करके देगी इसके कंप्यूटर से इन टर्म्स ऑफ रेंज। इसकी blade battery technology is one of the best guys. देखो मेरे मेरे को कोई BYD वाले पैसे नहीं दे रहे, ना ही वो मेरे को बोल रहे हैं कि भैया फ्री में गाड़ी दे रहे हैं, but because I love EV technology, EV cars, ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ क्योंकि I want you to understand जब ये 25 लाख में इसकी डायनेमिक लॉन्च होगी It is gonna give a competition, stiff competition to its competitors. हाँ, बट एडास नहीं है, मुझे चल जाता, यू नो व्हाट, एडास में चल जाता, बट अगर जहां तक मुझे डाउट है, मुझे पक्का पता है वो क्रूज कंट्रोल उनको देना चाहिए, बट शायद से क्रूज कंट्रोल भी नहीं है। Now that is a, a bit, you know, disappointing, but I'm pretty sure with updates, जैसे कि मेरी Nexon EV Prime पे क्रूज कंट्रोल जो है वो uh, मैं मैनुअली सिलेक्ट कर सकता हूँ। I am sure Atto 3 भी दे देंगे, बट क्रूज कंट्रोल होने से मेरे को ये परफेक्ट गाड़ी लगेगी। मेरे को नहीं चाहिए lane keep assist, forward collision warning, ये वो, भैया एटलीस्ट उतना तो मैं अपने हाथ पे कंट्रोल गाड़ी का रखना चाहता हूँ। मैं उतना भी ऑटोनॉमस मोड में नहीं जाना चाहता हूँ। मेरा पर्सनल थॉट है, आप बताओ। चलो मैं इसके सामने और मैं आपको बूट वूट खोल के नहीं दिखाने वाला हूँ कि कैसा है नहीं है। बूट कह रहा हूँ, इसका हुड खोल के मैं नहीं दिखाने वाला हूँ बिकॉज वो मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। यहाँ पर आपके चार्जिंग के जो पोर्ट्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे। कुछ यहाँ पर सी सी एस टू वाले ही चार्जर्स जो है वो हमें मिलते हैं। सो, ये थी छोटी सी वॉक अराउंड गाइस। आप बताओ आपको ये Video कैसी लगी, और अगर आप ये गाड़ी लेना चाहते हो, कलकत्ता से हो, Karini BYD is the place, Somojit is the guy, आ जाओ उनसे मिल लो। मेरा खाली नाम लेना है, बताना आप मेरे फ्रेंड हो, सब्सक्राइबर हो। You'll get the best deal at the best time, you'll get this car. मैं मिलूंगा बहुत जल्द आपको अपनी नेक्स्ट Video में। Till then take care, God bless, I love you all.